सो, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि पोषण ट्रैकर का नया वर्जन 16.2 आ गया है। तो सबसे पहले सभी आंगनबाड़ी वर्कर पोषण ट्रैकर को प्ले स्टोर से अपडेट कर लेंगे। आपको प्ले स्टोर ओपन करना है, वहाँ पे सर्च करना है पोषण ट्रैकर और वहाँ से आपको अपडेट का ऑप्शन दिखाई देगा, तो वहाँ से आप अपडेट कर लीजिएगा। और पोषण ट्रैकर अपडेट होने के बाद आप उसे ओपन कर लेंगे। आप यहाँ से भी पोषण ट्रैकर को ओपन कर सकते हैं और सीधे अपने पोषण ट्रैकर पर जाके भी ओपन कर सकते। तो चलिए आप सभी अपना पोषण ट्रैकर ओपन कर लेंगे और उसके बाद हम देखते हैं। पोषण ट्रैकर ओपन करने के बाद आपको इस तरह का होम पेज खुल कर आएगा। तो चलिए आज हम बात करने वाले हैं डेली ट्रैकिंग पे और हमारा ये डेली ट्रैकिंग चेंज हो गया है जब से 16.2 वर्जन आ गया है और आप लोग अपडेट कर लेंगे तो उसके बाद जैसे ही आप अपना डेली ट्रैकिंग अटेंडेंस जिसमें फिल करनी होती है उसे ओपन करेंगे तो आपको इस तरह का पेज खुलकर आएगा।
और
यहाँ पे काफ़ी आंगनबाड़ी वर्कर कंफ्यूज हो रही हैं कि हमें अटेंडेंस कैसे फिल करनी है। तो चलिए आज हम उसी टॉपिक पे यहाँ पे बात करने वाले हैं कि आपको अपना आंगनबाड़ी केंद्र ओपन और बच्चों की जो हम H C M morning snack attendance और एक्टिविटी फिल करते हैं, सबमिट करते हैं डेली के अटेंडेंस, वो हमें कैसे फिल करनी है और कैसे हमें पता चलेगा कि हमने कितने बच्चे चढ़ाए हैं और कितने हमारे टोटल बच्चे हैं। तो चलिए आप वीडियो में लास्ट तक बनी रहिएगा और यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से आपको वीडियो के नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब लिख के आ रहा होगा, आप उसे क्लिक कर लीजिएगा और बगल में बेल आइकन घंटी भी आ रही होगी, उसे भी प्रेस कर लेंगे ताकि आपको मेरी पोषण ट्रैकर से संबंधित सभी प्रकार की जानकारियां समय समय पर मिल पाए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कैसे हमें अटेंडेंस फिल करनी है। यहाँ पे आपको ऊपर यहाँ पे आंगनबाड़ी केंद्र स्टेटस दिखाई दे रहा होगा और यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, ओपन और क्लोज। तो जब आप अपना केंद्र ओपन करेंगे तो आपको ओपन पे क्लिक करना है और यदि किसी दिन आप अपना आंगनबाड़ी केंद्र नहीं खोलते हैं तो आपको क्लोज वाला बटन यहाँ पे इस पे टच करना है और ओपन करेंगे तो ओपन पर टच करेंगे और ये ग्रीन हो जाएगा। और उसके बाद आती है बच्चों की अटेंडेंस, मॉर्निंग स्नैक और HCM, फिर हमारी एक्टिविटी। तो यहाँ पे आपको अटेंडेंस का ऑप्शन दिखाई दे रहा है और फिर दूसरे नंबर पे हमारा मॉर्निंग स्नैक जो नाश्ता देते हैं और फिर थर्ड ऑप्शन है हमारा HCM यानी खाना और लास्ट है एक्टिविटी जो आपने बच्चों को एक्टिविटी कराई है। तो चलिए सबसे पहले आपको बच्चों की अटेंडेंस फिल कर लेनी है। आप अटेंडेंस पे टिक करेंगे और टिक करने के बाद आपको यहाँ पे बच्चों की डिटेल आ जाएगी। आपके जितने भी ऐड किए होंगे, पंजीकृत बच्चे होंगे, तो वो आपके तीन से छः वाले ही बच्चे यहाँ पे उपस्थित होंगे। और यहाँ पे आपको टिक करना है जो बच्चे आपके उपस्थित हैं यानी केंद्र पे आए हैं तो उन बच्चों के आगे आपको टिक कर लेना। अब यहाँ पे देखते हैं कि हमें टिक कहाँ पे करना है। यहाँ पे आपको तीन कॉलम दिखाई दे रहे होंगे, ये डिब्बे दिखाई दे रहे होंगे, तो आपको सभी में टिक नहीं करना है। यहाँ पे आपका जो फर्स्ट आपको कॉलम दिख रहा है ये है आपका अटेंडेंस वाला, और जो दूसरे नंबर का कॉलम है ये है आपका नाश्ता वाला, जो लास्ट कॉलम दिखाई दे रहा है ये है खाने वाला। यहाँ पे आपको देखना है कि हमें अटेंडेंस कैसे फिल करनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ऊपर अनुष्का है, इस बच्चे को मैंने आज अनुपस्थित दिखाया है क्योंकि ये बच्चा केंद्र पर उपस्थित नहीं था, तो इसका अटेंडेंस वाला कॉलम भी खाली है और जो नाश्ता वाला कॉलम है वो भी खाली है और जो खाना वाला है वो भी खाली है। दूसरे नंबर पे आ गया हमारा बबलू। तो बबलू यहाँ पे इनकी हमने अटेंडेंस फिल की है और हमने इन्हें नाश्ते में नहीं दिखाया है क्योंकि नाश्ता खिलाया नहीं है और HCM खाना भी नहीं खिलाया है, तो हम खाने पर भी हमने नो कर रखा है, टिक नहीं कर रहा है। यानी आपको यहाँ पे ऐसा करना है, यदि बच्चा आपका उपस्थित है तो आपको फर्स्ट ऑप्शन उपस्थिति में भी क्लिक करना है और आपने उसे नाश्ता दिया है मॉर्निंग स्नैक तो आप उस पर भी टिक करेंगे, और थर्ड ऑप्शन है आपने उसे खाना खिलाया है तो आप खाने पे भी क्लिक करेंगे। जिन जिन बच्चे उपस्थित हैं आपको टिक करते जाना है, नाश्ते पे भी, खाने पे भी, सब पे। तो आप समझ गए होंगे आपको किस प्रकार से करना है। तो चलिए मैं एक बच्चे की अटेंडेंस यहाँ पर फिल कर लूँगी। मान लीजिए मैं इसी का ही करूँगी, मैंने अटेंडेंस पे टिक किया, नाश्ता भी दिया तो नाश्ते पे भी टिक किया, खाना दिया तो खाने पे भी टिक किया। हमने तीनों कॉलम टिक कर लिए। जो बच्चे नहीं आए तो उन पर टिक नहीं करना है, जो बच्चे आए हैं और जिनको नाश्ता खाना दिया है उन पर टिक लगाना है। तो चलिए यहाँ तक हम पहुँच गए हैं और उसके बाद हमें यहाँ से सबमिट कर लेना है। आपको यहाँ पे रेड कलर का आएगा तो आपको उस पर टिक करना है और उसे सबमिट कर लेना है। यहाँ पे ये रेड नहीं दिख रहा है क्योंकि मैंने अपनी अटेंडेंस पहले ही फिल कर दी है, तो मैं वीडियो बाद में बना रही हूँ इसलिए मैंने बाकी वो टिक नहीं किए हैं। तो उसके बाद आपको यहाँ से सबमिट कर लेंगे और सबमिट करने के बाद आ जाती है हमारी एक्टिविटी। और जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो आपको फिर से इस तरह का होम पेज आ जाएगा। तो यहाँ पे हमने वो खाना, मॉर्निंग स्नैक और अटेंडेंस तो फिल कर ली, लेकिन हमें अब करनी है एक्टिविटी सबमिट। तो एक्टिविटी हमें एक्टिविटी यहाँ पे दिखाई दे रही है, तो हम एक्टिविटी पे क्लिक करेंगे। जैसे एक्टिविटी पे आप क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे। तो आपने जो एक्टिविटी कराई है प्री प्री स्कूल एजुकेशन या फिर स्वच्छता, तो दोनों में से एक पे आप, या फिर आपने दो ही दो की है तो आप दोनों पे भी टिक कर सकते हैं, और यदि दो नहीं की है तो आप एक पे टिक करेंगे और उसके बाद नीचे आपको डन या सबमिट का ऑप्शन आएगा तो आप वहाँ से उसे टच कर लेंगे यानी क्लिक कर लेंगे तो आपकी अटेंडेंस फिल हो जाएगी। तो ये थी हमारे आज के अटेंडेंस वाले अपडेट। आशा करती हूँ आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं पोषण ट्रैकर से जितनी भी वीडियो डालूंगी और जिस प्रकार की भी वीडियो डालूंगी तो आपको वो समय समय पर सबसे पहले देखने को मिलेगा। तो चलिए हम आपको मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।